हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, यदि आप Spoken English सीखना चाहते हैं या फिर सीख रहे हैं, डेली हमारी वीडियो देख रहे हैं, तो हम आपको बता दें कि ये आज का जो टॉपिक है, आज का जो वीडियो है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इंग्लिश सीखते समय बहुत से लोग, बहुत से लड़के ये छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी इंग्लिश अच्छी नहीं हो पाती है और वो फ्लुएंट इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं। तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना है ध्यान से कि क्या अक्सर गलतियां करते हैं नए लड़के जो इंग्लिश सीखने वाले होते हैं। देखिए, अंग्रेजी की लिपि रोमन है, हिंदी की देवनागरी, ठीक है ना। तो जो अंग्रेजी की लिपि है यहाँ पर, वो अंग्रेजी की लिपि रोमन लिपि है। कौन सी लिपि है ये? रोमन लिपि है। हिंदी की देवनागरी लिपि है। अंग्रेजी में ए से जेड तक कुल छब्बीस वर्ण होते हैं, जबकि हिंदी में आ से ह तक छियालीस वर्ण होते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में वर्ण लेटर्स दो प्रकार के होते हैं, आपको ध्यान देना है। हिंदी में केवल एक प्रकार के ही वर्ण होते हैं, यानी कि लेटर होते हैं, जबकि इंग्लिश में लेटर दो प्रकार के होते हैं, छोटे अक्षर और बड़े अक्षर, है ना। स्मॉल, बड़े कैपिटल और स्मॉल, ठीक है ना। ए, जैसे कि बड़ा ए है, ये छोटा ए है, तो आदि। फिर ये सभी वर्ण छापे में भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं, यानी कि जब इन्हें प्रिंट किया जाता है, यानी कि लिखित रूप से ये अलग-अलग होते हैं, ठीक है। पहले तो दो प्रकार के होते हैं, छोटे बड़े। अब छोटे बड़े में भी इनकी मैचिंग होती है। क्या होती है? मैचिंग। वो कौन सी मैचिंग होती है मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, जो ये आपके सामने छापे के बड़े अक्षर हैं और छापे के छोटे अक्षर हैं, तो जो ये वाला सेट है ना, ये हमेशा दोनों एक साथ यूज किया जाता है। जैसे कि हमें कहीं किसी का नाम लिखना है, जैसे कि मेरा नाम ही, आप मेरे चैनल का नाम है Ramkishun, तो आप मेरे चैनल का नाम लिखना चाहते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर एग्जांपल से। तो ये बड़ा लेटर है, ठीक है ना, ये बड़ा लेटर है और ये सभी छोटे लेटर हैं, ये सभी बड़े लेटर हैं। यदि मुझे Ramkishun लिखना है तो मैं एक लेटर इसका लूँगा, क्योंकि इनका और इनका कॉम्बिनेशन होता है, दोनों मिलाकर ही लिखे जाते हैं, ठीक है ना। जो किताब में लिखे रहते हैं ये प्रिंटिंग लेटर होते हैं, ये किताबों में ये लिखे रहते हैं दोनों मिला करके। कभी ज़रूरत पड़ती है तो पहला अक्षर ये बड़ा रहता है, फिर बाकी ये छोटे अक्षर लिखे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको अपना नाम लिखकर बताता हूँ, जैसे कि मेरा नाम है Ramkishun, तो मैं यहाँ पर पहले बड़ा आर बनाऊँगा, ठीक है। फिर बड़ा आर बनाने के बाद इनका यूज करना छोटे लेटर का, स्मॉल लेटर का, छोटे छापे के छोटे अक्षर, ठीक है ना, Ramkishun. तो इस तरह से देखो, मैंने यहाँ पर जो है पहला अक्षर बड़ा किया हुआ है यहाँ पर, जो कि छापे के बड़े अक्षर से लिया है, और जो छापे के छोटे अक्षर हैं इनसे मेरे सभी लेटर्स छोटे, जो छोटे वाले लेटर हैं सभी यहाँ से लिए हैं। तो इस तरह से जब किसी का नाम आता है और तो वहाँ पर छापे के बड़े अक्षर लिखे जाते हैं, यानी कि कैपिटल लेटर का यूज़ करना पड़ता है पहला अक्षर, बाकी सभी छोटे रहते हैं। तो कहाँ पर पहला अक्षर लिखते हैं, कहाँ पर छोटा अक्षर लिखते हैं, ठीक है। यदि आपको ये सीखना है तो हमने इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप जा कर के देख सकते हैं। फ़िलहाल हम इसमें और कुछ नई चीज़ें देखेंगे, तो आगे बढ़ते हैं। और ये तो कोई मतलब की नहीं है फ़िलहाल, मैं आपको बताता हूँ यहाँ से। हाँ, तो जो मेन चीज़ अब यहाँ है अंग्रेजी वर्णों का उच्चारण। उच्चारण बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हिंदी में छोट बड़ा आ का जो मात्रा होती है वो उसे बड़ा आ ही पढ़ते हैं सभी जगह, लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं होता है। इंग्लिश में जो ये होता है ना, डिफरेंस होता है, जो स्वर होते हैं इंग्लिश में पांच स्वर होते हैं, आपको पता है। मैंने यहाँ ऊपर अभी देखा भी है, मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा। चलिए कोई बात नहीं, फिर यहाँ देखते हैं, है ना। तो यहाँ से देखना हमको, अंग्रेजी में पांच स्वर होते हैं, यह ये है देखो, अंग्रेजी में कितने स्वर होते हैं, पांच स्वर होते हैं। अंग्रेजी में पांच स्वर होते हैं, यानी कि वाउल्स होते हैं, इनको वाउल्स पढ़ते हैं, वावल्स, वावल्स। और इक्कीस व्यंजन होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक है ना, कॉन्सोनेंट्स। ये वर्ण इस प्रकार हैं, vowels, A E I O U को वाउल्स कहते हैं, वावल्स या vowels, A E I U को, यानी कि ये इंग्लिश की मात्राएं हैं। क्या है ये? मात्राएं हैं। मात्राओं को ही स्वर कहा जाता है। हिंदी में बारह मात्राएं होती हैं और इंग्लिश में केवल पाँच मात्राएं होती हैं। और यहाँ पर ये जो लेटर होते हैं ये मात्राएं नहीं, ये केवल लिखने के यूज में आते हैं। ये एक प्रकार से हमारी मुँह अंदर से गले से निकलने वाली, मुँह से निकलने वाली ध्वनियाँ हैं, और ये भी ध्वनि है, लेकिन इन प्रकार की ध्वनियों को वह स्वर कहा जाता है, वाउल्स कहा जाता है, ठीक है ना। तो अंग्रेजी में कई वाउल्स एंड कॉन्सोनेंट्स का अकेले रूप में उच्चारण होता है। देखो यहाँ पर आपको क्या ध्यान में रखना है कि हम जब अंग्रेजी में पढ़ते हैं तो अंग्रेजी में कई वाउल्स यानी कि कई स्वरों, इनमें से कोई एक और कॉन्सोनेंट का अकेले रूप में भिन्न उच्चारण होता है, पर शब्दों के बीच में प्रयुक्त होने पर उनका भिन्न उच्चारण होता है। यानी कि जो ये स्वर हैं यहाँ पर इनका जब हम इनको अलग से पढ़ते हैं तो इनको क्या पढ़ते हैं, इसको ए ई आई ओ यू. लेकिन होता क्या है कि इंग्लिश में जब हम इनको कहीं वर्डों के बीच में, शब्दों के बीच में लिखते हैं तो इनके अर्थ चेंज हो जाते हैं कभी-कभी, तो वही देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैसे कि यहाँ पर ए है, क्या है, ए है। तो यहाँ मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर देखो एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको, ठीक है ना। अंग्रेजी वर्ण और आवाज़ एवं शब्द। ए, ए का देखो हम लोग इसे ए पढ़ते हैं, ए पढ़ते हैं ना, लेकिन ए के तीन अर्थ हैं यहाँ पर। A means car, A means car, आ से यहाँ पर ए से छोटा की बड़ा की मात्रा बन गई है, बड़ा, ठीक है ना, कार। हमने सी के बाद ए आर लग गया तो कार हो गया। एम के बाद ए लगा तो फिर ए, ए को क्या पढ़ेंगे, ए, ए की मात्रा है, क्या ये ए को ए की मात्रा बना देंगे। तो यहाँ पर मैं एम एन को मन पढ़ना चाहिए ना, लेकिन यहाँ पर इसको मैन पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, मैन। फिर यहाँ पर वे है, क्या है वे, यहाँ पर देखो ए को ए के ही मात्रा में पढ़ा जा रहा है यहाँ पर, यानी कि ए को ए की मात्रा में, यहाँ पर डब्ल्यू ए वाई को वे पढ़, ए, पढ़ रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर ए के एक दो तीन उच्चारण हो गए, ठीक है ना। तो इस पर फुल वीडियो हम कल लेकर आएंगे, और सॉरी इसका जो फुल वीडियो है हमने पहले से बना दिया है ऑलरेडी। इसका फुल वीडियो की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, तो जा कर के ज़रूर देखिए। और इनके कुछ और एग्जांपल, ये तो केवल इनके अलग-अलग से इंडिविजुअल उच्चारण हैं, लेकिन इनका अब शब्द के साथ भी उच्चारण होता है। जैसे कि यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको ये, ठीक है ना। ए के उच्चारण, ए को कब ए पढ़ते हैं, कब ए पढ़ते हैं, कब ए को अ पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ए से ए की कब ए, मतलब ए से कब ए की मात्रा बनती है या ए की मात्रा बनती है, फिर ए से कब आ की मात्रा बनती है, देखो यहाँ पर, और ए से कब बड़ा की मात्रा बनती है, है ना। फिर ए से कब ए की मात्रा बनती है, यानी कि ए, ए जैसे वेयर, स्पेयर। तो इस पर हम अलग से फुल वीडियो लाएंगे, अलग से, सॉरी हम, हमने इस पर अलग से वीडियो बना दिया है ऑलरेडी, याद नहीं रहता दोस्तों, तो बना दिया है, तो आप जा कर के देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको फुल वीडियो की लिंक मिल जाएगी।